आज हम यानि की जो बात करेंगे वो एलेक्ट्रोन इफ्ञिटी पे यानि की क्या करेंगे यानि की बात करेंगे कि क्लास में वैसे मैंने थोड़ी बहुत चीजे बताई थी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की आज हमने यानि की डीटेल में बात परेंगे कि क्या होता है और यानि की इसकी क्या-क्या इफेक्ट पड़ता और किस टैप जो यानि की कुशन आते हैं तो हम लोग शुरू करते हैं क कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मतलब क्या होता है अगर याद हो कल कि मैंने क्लास में बताये था कि एक lahक को एट्रैक्ट करने के लिए तो कि मेरे पास एक हमैं ठीक है ये मालो मेरे पास क्या है कोई एक एटम है और अब मुझे बताओ कि बाहर में एक एलेक्ट्रॉन है ये इलेक्ट्रॉन इसको खीच कि अंदर ले आएगा क्योंकि इसको requirement होती है जब इसको क्या होती है requirement होती है क्या करेगा इस दोरान यानि कि क्या करेगा energy release करेगा ठीक है यानि कि क्या करेगा यह जो है energy release करेगा जो energy release करेगा उसी को हम लोग क्या कहते है इलेक्ट्रोन अफिनिटी करेगा यह जो है उसको में लोग सिंपल सब्सक्राइब करने के बाद जो है सिंपल में सब्सक्राइब करने की कारण जो है यानि कि क्या होता है कि energy release करते तो उसको हम लोग क्या करते है यानि कि जो इलेक्ट्रोन अफिनिटिक है आप लोग ने देखा होगा कि मानलो की कभी सपोच कीजिए कि कि किसी के घर में कोई महमान आ जाता है तो घर के अंदर क्य क्या होने लगता है यानि कि energy release होता है कभी वो उसके ताना मारेगा कभी कोई इसके ताना मारेगा तो यहां पर वैसे याद रख सकते हैं जब भी ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इलेक्ट्रोन के आज आने से सिस्टम की अनिस्टेबिटी बढ़ने लगती है तो जिस कारण से हर कोई आटम क्या चाहता है कि वो जो है यानि की क्या रहे और अगर जी स्टेबल हो जाएगा तो यानि क्या हो जाएगा energy काम रहे कि तो यानि की उतना हो सही रहेगा तो इस चीज़ को में लोग इलेक्ट्रोन आफिनेटी कहते हैं तो इसको कई जगह पर ने एक और नाम स से भी जाना जाता है इसको किस नाम से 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 जाना जाता है बस अंतर क्या है इलेक्ट्रों गें इंधेल्पी और इलेक् अगर जो मैं कहूं मायनस डेल्टा एच इजी ठीक है। यानि कि एलेक्टरोन डेलेख सकते हो एज भी लिख सकते हो। इस या वह जाएगा साइन का अंतर रहेगा इस बाद को या रखना जब आगे में बात करेंगे तो आपको जो मिल जाएगा यानि कि इसको दूसरे नाम से जाना जाता है यानि कि इसकी होती ऐसे करें कि क्या है नियुकर निगेटिव होता है आ आपको जाए तो जब आगई क्या कहा था कि कोई भी अगर मुझे कोई चीज़ देता है तो जैसे मालो आ ने मुझे क्या दिया मैं B हूँ या S हूँ, A जब देता है तो A positive हो जाएगा, जिसने लिया वह क्या हो जाएगा, negative हो जाएगा यहां पिर A ने एक electron लिया और जैसे ही A क्या बन गया है, A minus बन गया और आपको पता है कि जैसी हमारे पास A Plus है तो यानि कि क्या हो जाएगा जो देता है वह Pozitive जो लेता है वह क्या हो जाता है यो उस परकारक पास है अच्छा मुझे बताइए कि को सिस्टम की यानि कि यह A ये कॉनसे अनर्जी है इलक्ट्राल गैने फिर रिनप्र कि कि एक कितनी है यानि कि हमारे पास जो है ये एक टेलेक्ट्रानगेज को ज्याद श्रेगा eller टो मेरे पास ये इलेक्ट्रान ओल्ट है मुझे बता है कि इसकी कि एक कोई कोई एलिमेंट ए है उसमें एक लेक्राण एड करते तो उसके अंदर अगर तो समझाने का प्रयाज करो जैसे सपोज करो कि मेरे पास कोई ऑक्सिजन एटम है ठीक है अगर उसके पास क्नाष मैं इड प्रोटओं मंगे एक एलेक्ट्रों में ठीक है इलेक्तिन को छटी रिपर जाएंगी इलेक्ट्रोन अब जाएगे नाइन इलेक्ट्रों और एड इलेक्ट्रों हो जाएगा बचे गांगे इस कारण से यानिंगि टिव चार्ड रब अप्ति आती होगी फिर भी आपसे पूछ रहें कि कि इलेक्ट्रोन एक्षिन्स इसकी इतनी दिए तो आपको बताना है कि एल्य ंफिक इंपए ने कि he यानि कि एडी yoga अगर डीय कितना गोल्ट यानि की इसको मैने इसावित कीकितना हो जाएगा एक कि progression अगर दिये कितना हो जाएगा एलेक्रा वोल्ट हो जाएगा कि नहीं को यहांत लग कोई दिख्का देदा आपनों तूर सकते हैं एक नमें फोई दिख्का दो बता हिए ठीक है ठीक है ठीक है कि किया अंतर होता है कि electron affinity और क्या होता है electron gain intelligence ठीक है मेरे काल से जात लगकिने को कोई दिक्रत नहीं होगा अब हम बात करते है successful electron affinity पे माझनो मेरे पास कोई element है e ठीक है अगर मेरे पास element e है मैं इसको एक electron दोंगा यह क्या हो जाएगा e minus हो जाएगा फिर से अगर मैंने क्या करा कि इसको जो दिया यानि कि e plus को one e यानि कि यह क्या हो जाएगा e minus minus हो जाएगा और अगर जो e minus minus को फिर से हम एक electron देंगे यह कैसा हो जाएगा e minus minus ठीक है तीन minus कहें दो वा इसको 3 minus 2 minus sort formula देता हो इसकी यानि की इस प्रकार से लिख लिखेगे अगर मैं इसकी यानि की जनरली यानि कि जनरली इसकी वेल्व पॉजिटीव होती है और इसकी वेल्व निगेटीव होती है इसकी वेल्व निगेटीव होती है ठीक है यानि कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉन को जब आप एड करोगे तो खुद निकालेगा लेकिन जब सकेंड इलेक्ट्रॉन को आप एड क बनाया अब इसकी capacity यारी कि कितने के 2 तो मैंने कहा कि 2 वाइब दो कि मैंने कहा कि अब चौते को आइड करो यह बैंक्स को च्छोटा बना देता हूं तक कि आप लोगों को आफ्लाइन पढ़ाया था तो मेरे साथ यह बढ़ा सीन आता था ठीक है अब माझनो कि मेरी क्लास में जो है यानि की दो एक बैंच पर दो बच्चे बैठने की कैपसिटी है अब मैंने कहा कि भाई बच्चे बढ़ गया तो यानि कि क्या करोगे एक इसको और को बाई किसी तर तो फिर मेरे को क्या करना पढ़ता था फिर जरेंक बैठाना पढ़ता था यानि कि बाखार से एनरजी दोेंहें जğर Birds चारणielt ही यहां पर रिकॉर्डिंग हो रही है इसलिए यानि कि कई बाद डाटना भी पड़ता था जिस करण से जो है उसको जो है हम लोग यहां पर देना पड़ता था बाहर से यानि कि इस प्रकार से जब आप पहला तो यानि कि खुद आड़ेस्ट कर लेगा लेकिन दूसरा तीसरा होगा तो यानि कि वो एलेक्ट्रण तो रखेगा अगर जब नहीं रखेगा तो जिस आरण से जानि की या करना पड़ेगा जवड़ा दस्ति आपको एनरुचे देखना पड़े बाहर से इस बांकि पहला तो यानि कि पॉजटिव होगा दूसरा तो यानि कि क्या हो मेरे खाल से इतनी सी बात समझ में आगी तीसरा भी क्या हो जाएगा निगेटी बात रहेगा इनी को कोई दिख्का रिद्वत ही है कि पुलिए ओके नीला मैं कुछ बोलनी रहे हैं तो आज बोलनी रहे हैं लेट आ इसलिए क्या है ठीक है यानि कि यहां पर से यानि कि क्या हो जाएगा निगेटीव हो दिखन जाएगा अदो को जैसे एक कोशन पूछता हूं जैसे मेरे पास कोशन है ए में एक एक एलेक्ट्रों एड़ करेंगे तो इलेक्ट्रों एड़ करेंगे तो यानिकि अब आपको बताना कि इसमें से कौन सा राइट आंसर है कोशन समझ भाए है दो यह तो वैलू क्या होगी इस बात को याद रखना कि आपको बाहर से बहुत ज़्यादा नेजी देने पड़ेगी ताकि कि इलेक्ट्रों जो है उसके अंदर दूसरा एलेक्ट्रों रह सके अब यानि कि यह पोजेटीव है यह निगेटीव है तो आपके मनुमें आएगा सरी निकिटीव होना जिरो करो तु क्या होती है है वह क्या होती है आप्छाय होगी यहerus की वेल्टा हsınız पूरे का यहे सब पर निगेटीव होगा अब दो को निगेटीव किसमें है यहाँ पर तुझाद है पॉजिटीव है यानि कि रहात है आंसर क्या हो जाएगा कि कि नहीं को को दिक्क्राद बता है ठीक है आपको बस इतना से याद रखना कि अगर एलेक्ट्रोन एफिनिटी यह तो आपको मैंने जाए पर इसक नहीं सब्सक्राद बता है कि अब यह बताईए कि इसमें से कौन सा राइट आउन्सर होगा प्रकार से क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा तो आप उसको सॉल्व कर सकते हो पस आप तो दो बात याद रखने हैं कि आगर पहला जो होगा पोजिटिव होगा दूसरा जो है जाने की जादा हो जाएगा ठीक है अब यानिकि नोग बात करते हैं फेक्टर एफेक्टि साईव अगर साइज बढ़ेगा तो इलेक्टरोन क्या होगा यानि की घटेगा तो क्यूं कि मेरी बात समझना मैं जो छोटी सी एक कहानी के साथ समझाता हूं उस कहानी को अगर दियान रखोगे तो चीज़े आपके लिए आसान हो जाएगी ठीक है यहां पर एक बड़ा घर बनाता हूं ठीक है अब मालगो कि यह दिल्ली का घर है और ऑपड़ा कोके गाउं का घर है ।ीगिए एक साहर में घर होता है और यह यहिए निक गाउं में घर होता है यह दिली का घर है और यह कहां का घर है आपके गउओं का ठीक यह रूलर एरिया कह दो यह यह इस मॉल विलेज का है ठीक है अब मान लो कि मेरे पास अगर इसमें इलेक्ट्रोन कोई बाहर से आएगा तो यह रखना चाहेगा क्या मांदो कि आपके घर में कोई महमान आप सहर में रहे रहे हो ठीक है अगर जब कोई सहर में रहे रहा है यानि कि कोई महमान अगर जब आ जाएगा तो रखना चाहेगा क्या नहीं यानि कि वो एनर्जी क्या करेगा बहुत जादा रिपस्टम करेगा लेकिन जब बड़ा घर हो से आसाने से मιलुक्तार सकते इल क्या सकते हैं विलिज रटा देता हो रिखते हूं यानि की वह की फ्लिक्तव अंप सकता है जिसकी जिद्स Wire कि ज्यादा हो जाएगी चीट क्यों कि आक्डमीश साइथ्स जितना बड़ा होगा व इलेक्ट्रेन उतने आसानी से यानि कि क्या कर सकता है रख सकता है अगर वो उतने आसानी से लेक्टान रख सकता है अब मालों कि मेरे क्लास में यानि कि अगर 160 आने लगेंगे तो मुझे दिकत है अब मालोगी कितने बच्चे 50-55 बच्चे हैं तो यानि कि एक आद आ भी गया तो मुझे क्या फर्क पड़ रहा है दस भी आ गए 20 भी आ गए तो फर्क पड़ेगा क्या नहीं जिसके पास साइज बढ़ा होता है तो वहां पर इलेक्ट्रोन रखने के लिए काफी स्पेस होता है जिस कारण से यानि कि वहां पर क्या हो जाता है कि हमारे पास जाने की एनजी कम रिलीज होती है लेकिन जब साइ होंटियों the same point की जाते है जैसे मैं काहूं कि आप लोगों को आता होगा यह ब्रुप का नाम बताई लेटम प्रकार से दिया हुआ है अगर मुझे कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है यानि कि इधर साइड जाने पर कि इफेक्टिव नुक्लियर चार्ज क्या होता है बढ़ता है ठीक है यानि कि नुक्लियर चार्ज बढ़ेगा अगर जैसे जैसे साइड छोटा हो जाएगा तो यानि कि चार्ज इसके बढ़ जाएगा तो यानि कि इलेक्ट्रोन को रिपेल करने की टेंडनसी बढ़ जाएगी अगर जो इलेक्ट्रोन को रिपेल करने की टेंडनसी बढ़ जाएगी जिस कारण से यानि कि क्या हो जाएगा यहां से क्या होawanेगा कि electron आपको जादा energy दे publi पड़ेगा यहां से क्या होगी तब जादा energy release होगी यहां कि electron affinity यिתח सब्सक्राइब दूसरा बात करते हैं यहांने हाफ फिल्डों जो fulfilled होता है वह क्या होता है ज़ादा इत्वाइब और चाता है ठीक है कि वह आहलता है ज्यादा इस्टेबल होता है अगर जब वह स्टेबल होगा तो तो उसकी यानि कि वो लेता ही नहीं है या नि कि फी उर 이야 वो फीजिक हो हिस्ती प्रकार से हो जाता है ओके मेने के मंनके को कि इसे बहुत सारे आपको कोशन मिलेंगे अब देखो जेनरल ट्रेंड मैंने का कि अगर मैं इस डारेक्शन में चलता तो इलेक्ट्रोन एफिनिटी क्या होती अगर जैसे जैसे साइज छोटा होते चले जाएगा यानि एलेक्ट्रोन एफिनिटी इन्क्रीज़ होना चाहे है यहां भी लित आ है कि यहां पर क्या हो जाएगा कि लेक्ट्रोन एफिनिटी क्या हो जाएगा सबसे जोगा सबसे जहादा कर Hevenidos अब उसके बाद यानिका सबसे ज़ाद की सक पूरोन का कार्बन का नाइक्ट्रोजन का और फ्लोरीन ने यहां पर रिज्जन समझें मैं electronic configuration लिखता हूँ ठीक है ऐसा करना चाहिए लेकिन ऐसा करता नहीं है क्यों नहीं करता है आपको पता है इसकी electronic configuration कितनी हो जाती है 2S1 ठीक है इसकी कितनी हो जाती है 2s2 और इसकी कितनी हो जाती है 3p1 और इसकी कितनी हो जाती है 3p2 इसकी कितनी हो जाती है 3p3 और इसकी कितनी हो जाती है 3p4 और इसकी कितनी हो जाती है 3p5 और 3p6 मैंने आपको कहा कि जो half filled या fulfilled होंगे उनकी यानि कि electron affinity यानि कि क्या हो जाएगी बहुत कम हो जाएगी यानि कि जो भी half field and fulfilled होंगे यानि कि उनकी stability क्या हो जाएगी यानि कि बिल्कुल zero हो जाएगी जिस मैंने आपको कहा था कि जो भी half field fulfilled होंगे वो electron लेना नहीं चाहेगा अगर जो electron लेना नहीं चाहेगा तो जिस कारन्स यानि कि क्या हो जाएगा उसकी electronicप्रीटी जीरो हो जाएगी इस हिसाब से अभी मैंने ionization में कहा था कि बस एक एक जंप कर देना लेकिन यहां पर वैसा नहीं चलता है यहां पर क्या होता है कि neon क्या कर जाता है और nitrogen और berylion यह तीनों की लगबग-लगबग क् यानि कि अब जो जाताख गया अगर से मैं इस हिसाब से बनाउंगा यह यहां पर देखा गया कि यह जो षिप करसे आ रहे ऐनी कि इलेक्ट्रोन एफिनिटी का जो 30 है वह पूस है इस प्रकार से आ रहा है पूछा है यानि कि इस डॉकि जो एक्सपरिमेंट से आपके मन में फिर से पूशन आना चाहिए कि सब ठीक है मुझा यह तो समझ में आ गया की बेरिनियम नैट्रोजन और यानि कि तीनों की स्टेवल तो यानि कि इसकी क्या होगी सबसे जीरों के बराबर हो जाएगी पिर आ लेलियम नैट्रोजन नियोन है यह हाफ फिल्ड स्टेविलिटी है जिस करण से आपने कहा कि इनकी जो जीरों थी मैंने मान लें कि यह तीनों तो जीरों होगे यहां पर देखो यानि की लिखना क्या चाहिए था कि आपके अनुसार से जिसकी साइज बढ़ी होगी उसकी इले यानि की बाद में लॉजिक आया है जिसको हम लोग क्या कहते हैं तो यहां पर आपको इसको कहा दता हूं गुइवी विवि आई इंपार्टेंट है तो आपको इसको तो तो यहांज ही रिमेंबर कर तुकि इसके बहुत सारे आपको कोशिन मिलेंगे ज़स्ट में कराऊंगा कि जो है किसका भी होना चीए यानि की पूरा का पूरा देखो ट्रेंड यानि की जो है गलत तरीके से इसको लिखा गया है आपको याद रजने में भी दिक्कत हो जाएगी लेकिन इतना तो पता है कि संद्री नाच्पोचन ब्रॉडेम यह सबको लिख लेता है फिर आपको याने की क्या करना प्रॉण लिखना न ब्रॉद्चन जो हो जाएगा नहीं को को दिखा तर्बत है कि वह एक्सप्रीमेंटर नावत यानि चर आपनी एक आप नहीं जरी बोरोन का तो एलेक्टोनी कन्फिग्रेशन 2P1 होता है बोरोन का 2P, सब का 2P होगा ना जर 2P1, 2P2 ऐसे होगा थेंक्यों निला, अपने ध्यान रखा ये 3P, ये तो मारा 2 है ना ठीक है, साहिए रहे 2P2, 2P3, 2P4, 2P5, 2P6 ठीक है, ठीक है, ठेंक्यों निला, अब याने की इस परकार से याने की क्या हो जाएगा कि आपको ये एक्स्परिमेंटल डाटा है, इसको याद आद आख लेना हो, ठीक है, चलिए, अब हम याने की डाउन अप्रिये, आपको अगर दिन में लिकून लिथियम, ठीक है, याने की क्या हो जाएगा, लिथियम, बेरेलियम, sodium potassium rubyedium और यानि कि क्या हो जाएगा कि यानि कि नीचे की और जायगा तो size क्या हो जाएगा इंक्रीज होगा साइज क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा अगर जिस साइज इंक्रीज होगा तो इलेक्ट्रोन एफनिटी क्या हो जाएगा डिक्रीज होगा जितना बड़ा गर तो डिक्रीज हो जाएगा यानि कि वहां से असाने से क्या हो जाएगा रह सकता है यानि कि electron activity क्या हो जाएगा यानि कि जह decrease हो जाएगा ठीक है लेकिन इसके अंदर बहुत सारे exception आते हैं ठीक है अब देखों यहां पे आपको ये ग्रूफ 14 15 16 17 यह आपको याद रखना है गरने और चाइता की नीचे की और जाने पर याने की क्या होना चाहता है करता लेकिन देखा क्या गया कि जो Silicon है न वह कारवन से जंप कर जाता है यहां पर ऐसा कहा जाता है कि साइज और इसकी इलेक्टर की व्लस्काषाइब के कारण अब जब से ज़्यादा किसका हो जाएगा कार्वं का हो जाएगा Bene protections के होने कि कारण इब्धीड के तoncé इस का जाएगा करने जिस कारण सी क्या हो जाते कारवन काorse ऐसे अगर जब जनरल ट्रेंट की मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा लेट की होने चाहिए फिर टीन की फिर जर्विनियम की फिर सिलिकन की फिर कारवन की होने चाहिए क्यों कि नीचे की और जाने पर साइज बढ़ता है और जब साइज बढ़ेगा तो एक बड़ा सा घर होग है यहाँ पे क्या हो जाता है इसका इंद बढ़ जाता है जिस कारण सी कार जाता है थोड़ा सा ज़्यादा पास ड़ेसे लिखन जन्रल अगर्जेट्रेंड की मैं बात दरूं मेरे पास कारवन, सिलिकन, जर्मेनियन और एसेंग और पीवी जर्मेनियन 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 और पीवी कारणि यह क्या कर जाता है और इसका तो राइट आर्सेंग से और फिर किस से निकलना चाहिए तो एकिन यह क्या है गलत है यहां यह भी क्या है गलत है किंगा यहां पर यहां पर यहां पर कर जाता है और यह यह जासे लोब साइज परफेक्ट होने के कारण यहां पे इलेक्ट्रान बढ़ जाता है और जब रिपल्सन बढ़ जाता तो यह क्या कर जाएगा यह यहां पर जाएगा और आपको याद रखना कि इलेक्ट्रोन एफिनेटी में जो ग्रूप 15, ग्रूप 16, ग्रूप 17, अब नहीं बताऊंगा, उसके अंदर एक और सीज़े है, यानि कि ग्रूप 15, ग्रूप 14, ग्रूप 15, ग्रूप 17 में जो सेकेंड यानि कि जो अगर जैसे मैं बात करूँ, थर्ड प्रियेट के कर देते हैं, और जैसे ही डूमिनेट कर देंगे तो उसकी एनरजी, अब अगर जैसे ग्रूप 16 की बात करूँ, तो यह अलग ही खेल खेलते हैं, अब उसके अनुसार से तो यह सबसे ज़्यादा हो जाता है, लेकिन यानि कि ऑक्सिजन जो हो जाता है, पूरे ग्रूप में सबसे कम यानि कि जो है, आप क्या कर सकतो है, यानि कि सबसे ज़्यादा सलफर हो जाएगा, और यानि कि सबसे कम हो जाएगा, यानि कि क्या हो जाएगा, और यानि कि नीचे की और जाने पे इलेक्ट्रों एफिनिटी डिक्रीज करती है, ऊपर की और जाने पे इलेक्रों ए हो जाती है तो सबसे कम तो प्रेंड में होता कि आगे आ जाता तो चीज़ बिल्कुल सब के लिए चारों के लिए बिल्कुल सेल ट्रेंड होता है तेकिन यहां पर देखा गया कि एक्सपरिमेंटल डाटा से कि जो ऑक्सिज़न है न वो लोईस्ट इलेक्ट्रों अफिनिटी सो कर रहा है और इसका जो ट्रेंड था वो क्या था पुछ इस प्रकास से था अब आपको यह चारों के चारों ट्रेल याद रखने है मैं यह बीच वाले मिटा देता हूं ताकि कि यह फूरी इलेक्ट्रों एफिनिटी की कहानी थी अब गए हुआनी कि आपसे जो पूछन पूछते है कि कि प्रकार से पूछाठी तुछत की पर बताया था उससी पर कुछन है तर एक बाल पीच्छे वाला पेज़ दिखाना ओके अगे हैं कि अब यहां पर निम्दी क्या हो handicap जाते है जादा हो जाती फ्लोरीन का हो जाएगा इता अनुदे left looking इत तल्कि कम और सब पर की है तो सबस्ब्सर का हो जाएगा कि इसल्फ को जाएगा artist को इपने कई आप लगारी यहां की यहां पर सबसे कम किस हो जाएगे कि हेंतरा यहां तो यह देखना है कि सबसे ज्यादा क्लूरीं का होगा यह का होगा यह सलपर का तो हमेसाद इस बात तो याद भी रख लेना कि जो गूरूप 60 होते है उनकी एलेक्ट्रॉम क्या होती है यानि कि जो है कम होती है कर सब्सक्राइब यहां पर मैं पर यहां पर वेडिलिग मिल जैगा यह ये कोशन आप लोगों को समझ में आया या नीं आया है? येस सर्थ मेरे खाल से J-Mince का कोशन है इस टाइट से आपसे बनाओं ये दखो ये पता नहीं दस वारा बार ये वाला कोशन है पुछा जा चुक है क्या आप लोग बनाना चाहोगी बिल्कुल सही बनाना जैनरल दुनिया बनाएगी तो गलत बनाएगी आप अगर जैसेप्शन के यूज करके बनाओगी तो बिल्कुल सही बनेगी ठीक है यानि कि आप लोगे इसके फटा बड़ बहुत ही असान सा कोशन मैंने ज़स्ट भी इसके लोजिक बता दिया आपके ले तो आप लोग इसको प्लीज बनाएगी ठीक है एक एक बार में रिवाइज जरूर करते रहे ना क्यूंकि चीजे जो है अगर जैसे रिवाइज नहीं करोगे तो बोजते चली जाओगे ठीक है चली मैं बना दूँँ कौन सा अपसन होगा चली मैं लिखता हूँ मेरे पास फ्लोरीन खलोरीन ब्रोमीर ऐओडिन है ठीक है याँनि कि अगर जेन्रल ट्रेंड लिखता तो सबसे कम तो आयोडिन का होता फिर ब्रोमीन ब्रोमीन का होता फिर किसका हो जाता है फ्लोरीन का और सबसे ज़्यादा किसका हो जाता है फ्लोरीन का ठीक है लेकिन हमने क्या कहा कहा कि जो क्लोरीन है वो क्या कर जाता है यानि कि जंप कर जाता है और जंप करके यानि कि कहा जाता है आगे आ जाता है यानि कि क्या हो जाएगा आयोरीन सबसे ज़्यादा हमारे पास क्या दिया होगा याने कि फ्लोरीन सबसे जादा क्या हो जाना चीए इस प्रकास होना चीए ठीक है याने कि अब जानी कि क्या हो जाएगा जो भी आंसर हो जाएगा तो इस प्रकास इसका जो यह राइट आंसर क्या हो जाएगा सबसे जादा याने कि फ्लोरीन होता भी तो नहीं होगा ना तो जाएगा यहां भी जादा है इन्होंने थोड़ा से जानी कि क्या करा है घुमा के लिख दिया जैनी कि बिल्कुल डारेक्शन उन्होंने सही लिखा है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बी हो जाएगा ठीके नहीं एक याने कि अभी भी तो फ्लोरॉरी यहां भी फ्लोरिन से जादा कलोरी न Tigers इढ़े तो यह दिखत नहीं है ठीक है नहीं आप लोग यह बने यह नेक्स्ट बनेए पटावड से आप से पूछ रहे हैं अपसे पूछ रहे हैं अपसे पूछ रहे हैं तो यहां पर देखिए यह P3 है यह P3 यानि मैंने कहा हाफ फूल फूल तो यानि की अब बचा यानि कि आपके पास कितना 1s2 2s2 2p5 और यानि कि यह भी हाफ फिल्ड़ यह भी उतना ज्यादा यानि कि सो नहीं करेगा अब हमारे पास 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 यहां से सुनना यहां पर यह क्या उनसा है फ्लोरीन है इसको यह एक्सेक्शन वाला केस है यह कौन सा है द कितना हो जाएगा 15 से सी होगा इसका ओप्शन सी होगा यानि कि आपके पास कितना हो गया यानि कि 17 हो गया अगर 17 होता है यानि कि कि किसका हो जाता है फ्लोरीन का और आपको पता है फ्लोरीन और फ्लोरीन में किसकी ज़्यादा होती है मैक्सिम्म कितनी हो जाती है फ्लोरीन प्रकास हो जाएगा पर किसी चीज़ को एट्रेक्ट करने कि टेंडेंसी को तो को इलेक्ट्रोन एफिनिटी का मतलब होता है यानि कि घूख लगना इसल यानि कि इलेक्ट्रोन की खाने की टेंडेंसी यानि कि इलेक्ट्रोन निगेटिविटी का मतलब होता है किसी चीज की और अट्रेक्ट्रोन या अट्रैक्ट करना जैसे इलेक्ट्रोन निगेटिव को रखने की टेंडेंसी को कहा रहेते हैं जब कि यहां पर क्या है कि attract करेगा खीचेगा जैसे चुमबा के जो है यानि कि क्या करेगा कि खीचता है वो किसी चीज को रख नहीं सकता वो क्या करेगा उसके पूलिंग केपसिटी है तो यानि कि उस चीज को में क्या करते हैं सिंपल सब्दों में कहूं कि कि किसी भी चीज को खाने की इच्छा को में क्या करते हैं अब कितना खा रहे हो यह इलेक्ट्रों एफिनिटी करते हैं मेरे काल से थोड़ी सी आप लोगों को इन लॉजिक लग रही होगी सर खाने पिने का बात कर रहें लेकिन फिर भी आपको मैं कह रहा हूं कि अब जैसे मालों की साधिक्स में पार्टी में जाते हैं यानि कि हम कहते हैं यह यह खाएंगे यह हमारी इलेक्ट्रों निगेटिविटी है यानि कि खाने की टेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड ठीक है, X को याने कि थोड़ा सा याने की कर देते हैं, जिसको जीटा कहते हैं, जीटा कहते हैं, इसकी कोई यूनिट नहीं होती है, एक वार कोशन भी पूछा गया था है, एलेक्ट्रो निगेटिविटी कि क्या यूनिट होती है, आपको बताना है, इसकी कोई यूनिट नही है एक अपने पास रहा है एक खीचने की टैंडेंसी तो legitimately यानि कि क्या करेगा कि electron को accept करें यानि कि रख लेगा जैब कि इसके पास कीPhone है टैंसी है electron को एक अट्रैक्ट कर ख्राइक कि बहुत छोटी सी बात है लेकिन आप समझने का प्रयास करो Electron Affinity का मतलब है कि आप गए और उन्होंने जही यानि कि क्या कर ले है रक लिया लेकिन Electron Negativity का मतलब होता है Electron को खीचने की tendency यानि कि आप कितना खीच सकते हो यानि कि जहाइन कि क्या हो जाएगा यह Electron Negativity हो जाएगा जेनरली, it's occurred in isolated atom यह जो होगा, निकी कहा होगा, isolated atom में होगा, ठीकत urine है, यानिकी isolated atom का मतलब क्या होता है, जे अकीला-केला atom होगा, वहा पे होगा जब कि यहां पर जो होगा, यानि कि क्या होगा, कोवलेंट बॉर्ड में होगा, ठीक है, यानि कि क्या हो जाएगा, कोवलेंट बॉर्ड में होगा, यानि कि कोवलेंट बॉर्ड का मतलब जैसे, HCL, HBR, HI, या जब दो कब बॉर्ड बनते हैं, तो उसके दोरान, यानि कि क्या ह सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह किस पर depend करता है हम किसी के reference में कहते है कि Einstein से इसकी बुद्धी कितनी है ठीक है यह अलग-अलग लोगों से हम compare करते है यानि कि यह बताता है relative value हो जब कि यह क्या होता है अकेले-अकेले के value होते है इसलिए हम इसको क्या कहते है यानि कि absolute value करते है और आप कितनी रोटी खा रहे हो और आप कितनी रोटी खाना चाहते हो यादर जाएगा तो चीजे जो नहें कि अट्व सब्सक्राइब करना मिटए को तो यानि कि जसका साइज जितना कॉम होगा उसकी इलेक्ट्रोरा निगटिव्ती उतनी जादा होगी इलेक्ट्रों निगेटिव टीव का मतलब खीचनी की टेंडेंसि जितना नुपलियस की करीब होगा इसके पास जितना दूरी पर है यहां पर भी जितना दूरी पर है मतलब यह ओट्रमोस है अब मुझे बताए कि कौन ज्यादा इलेक्ट्रों तेजी से खीचेगा पहला वाला कि यह दूसरा वाला क्यों कि काफी करीब है नुकलेस पॉर्स ऑप अट्रेक्शन लगाएगा यानि कि क्या कर लेगा आसानी से खीच लेगा लेकिन यह क्या करेगा काफी दूर एक वैसे भी आट्रमोस से अमने का कि दोनों की बराबर दूर हो रहे बले यहां पर लेकिन यहां से काफीन वहलों की सायईज पर डिपेंड करता अगर यह से ज्यादा होगा कि अगर जैंिलेक्ट्रो निगे Questo होगा को जोगा कब कि यानिखी इंग्रीज होगा कब जब क्या हो जाएगा साइज डिक्रीज होगा आपको पता है कि इदर साइड की और जाते हो तो यानि कि साइज क्या होता है Python B. वहOS संव होर्ट कि इसकारण से Namika इदर की और जाने प्रेया फे एलेक्रियम की डीघ्रीया तो सब्सक्राइब हम सेंडी बात मतरा है यानि ये ट कर दो प्रेक्षा व्यास है ाक जिसमाल वह नीदी कि यहे नाए पूचेजन फ्लोकेशोर्ट टेक्टियन की अगर इस डैरेक्ष्टन में जाएंगे तो यानि की नुक्लियर इफेक्टिव नुक्लियर चार्ज्ड़ क्या हो जाएगा इनक्रीज अगर जाओं increase होगे अगर जे increase हो जाएगा तो यानि कि size decrease हो जाएगा मैं यहाँ पर भी लिख देता हूँ size क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा अगर जे size decrease हो जाएगा तो electro negativity क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा कि अगर जैड की वैलू इंक्रीज करोगे तो इलेक्ट्रो निगेटिवटी की वैलू क्या हो जाएगी इंक्रीज हो जाएगी कैसे हो जाएगी क्या चार्ज इंक्रीज होगा तो यानि कि उसको होल्ड करके रखेगा यानि कि size decrease हो जाएगा और size decrease हो जाएगा तो यानि कि electronegativity क्या हो जाएगा यानि कि increase हो जाएगा यह जो है यानि कि क्या करेगा यानि कि आपके लिए factor का काम करेगा तीसरा चार्ज on cut time यानि कि क्या charge है इस चीज़ पर भी depend करता है कि उस पर जैसे मालो की ElectroYouTube पे जितना positive चार्ज होगा वो उतना जादा यानि की ElectroN को खीचेगा बताओ इसके बचारे के पास दो जैसे मालो की किसी के पास जो चीश की कमी होता है वो उधर जाता है जैसे मालो की मैं कहह रहा हूं कि मेरे पास यानि कि सब्पोस्च किजी कि पैसे की कमी है तो मैं कि चाहूंगा कि जहां से मिले एका मैं फटा-फटा कर लूँ मा इस बैचारे के पास पॉजिटिव चार्ज ज्यादा होगा अगर हम कहा है पॉजटिव चार्ज तो यानि कि जित्ता ज्यादा पोजिटिव चार्ज हो गा उत्ता ज्यादा कीजेगा बताओ इसमें कॉन सबसे ज्यादा कीजेगा mm प्लस तीजेगा वैयरिग वड्स यानि कि इडि़ एन्याइन की बात वो आद दो का उसके पास पहले से अलरेडी है तो कभी कहना कि चलो तुम्हें आज राज गुला किलाता हूँ, वो कभी इंटरस्ट लेगा क्या, नहीं, यानि कि इसके पास already यानि कि electron है बहुत ज्यादा, यानि कि अब यह बताओ कि सबसे ज्यादा electron negativity किसमे होगी, यानि कि यानि कि electron negativity यानि negative charge, जितना कम होगा, electron को उतना ज्यादा खीचेगा है, या electron negativity उतना ज्यादा होगा, यानि क्रीज होगी, तो आप reason समझना, मैंने क्यों का कि positive में बेचारे के पास कमी है, अब जिसको जिस चीज की कमी होती, वो क्या करेगा, उसको खीचेगा, यहाँ पे इलएक्ट्रोन को खीचने की टेंडेंसी बहुत ज़ादा है, ठीक है, जबकि यहाँ पे यानि कि निगेटीव पढ़े है अगर जो आप यानि कि रखना चाहेगा नहीं तरह के पास कब दो टीन पर चाहती हैं इसने कहा कि चार आठीजेस्ट इसने कहा कि इस yay अब खुद बताऊ कि यानि इसके पास तो अलरटी में यानि कि वो क्या करेगा यानि कि इलेक्ट्रों को जो है आसाने से रख लेगा यानि कि जिसमें जितना कम होगा इलेक्ट्रों को कोई दिक्क्यादत वद देए दो सबसुने जिसके अंदर परसने कि इस परसंटेज कितना फिप्टी परसेंट अगर जैसे पूछा जैसे अगर जैसे जिसका पूचा है S कितना है 1, टोटल कितने, P के 2 और वेटल है, इसके 1 है, यानि कि 3, आप इसको 100 से मल्टिप्लाइ कर दो, यानि कि कितना हो जाएगा, 3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3,3, जिसमें, जितना जादा S का करेक्टर होगा, S करेक्टर, ठीक है, S करेक्टर यानि कि High होगा, तो यानि कि उसकी इलेक्ट्रो निंगेटिव्टी क्या हो जाएगी है आपको यह वैसे मैं बता रहा हूं वैसे तो मैं यह आपको बताऊंगा केमिकल बॉंडिंग में लेकिन में भी हो सकता है कि आपके पास वहांत लग हम नहीं पहुंच पाए क्योंकि हमारे पास अगले अ दी टू में मुझे बताओ कि पी का परसंटेज कितना है अगर रेश्य में नहीं बता रहे तो फ्रेक्शन में बता दू कि मतलब वन बाई जैसी जो भी आ रहा होगा उस तरह से आप बता सकतो प्रेक्शन में नहीं तो रेश्य के टजम में यह पता दो कर जड़ती कीजिए परसंटेज हो जाएगा यानि कि इस परकार से यानि कि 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 किसी का भी आप परसंटेज निकार सकतो हो इस करक्टर जितना जढ़ा होगा फिस्ट्निज़ादा यानि अनि कि हो जाएगी अब यानि कि हम प्रीट में बाग करते हैं जब प्रीव कि this обрат ने में चलोगे तो इलेक्ट्रो निग्नियोटि उत्पाइद क्या मिधुटी आते जी रह जती है नकी साइज यहां पर क्या होस्ती क्या होती है आपसे मैणे लेक्ट्रों को उत्पर्भ उधी यहां कि क्या हो सब्सक्राइब कि size increase होती है अगर size increase होती है तो electro negativity भी क्या हो जाएगी यानि कि अलग अलग तरीके से लिखा होगा हम यहां पर आपको शॉट ट्रिक बताएगे यह actual है ठीक है यह जो है मैंने क्या करा कि आपके लिए actual खुछ वेल्यू है मैंने लिग्क के लाया हूँ लेकिन आप याद रखना कि ऐसे इसको याद नहीं रखना आपको मैं कहता हूँ कि सब करना बिहार में करना यह चार-पांच एलिमेंट है याने कि जो बहुत है थोड़ा से अंतर याद रखना कि जो फ्लोरीन है न आप इसको फॉर मालूम है कि याद करने का तरीका बता रहा हूं याने कि कितना मालोगे फॉर मालूम बस आप कॉइंट फाइप गट आते चले जा रहते हैं यहाँ पर है नैट्रोजन और फ्लोरीन का लगभग लगबग होग यहांपे मैंने फोड़ा संतर लिखा है लेकिन कई जगर पे हैं नैट्रोजन और यहां पे 3.014 जाहतों यहां पे 3.014 यानि कि थोड़ा से ज्यादा इसलिए मैं इसको नाइट्रजन को पहले लिखा है और एक तैने कि यहां पे 7 0023.13 सिस है लेकिन सिक्वेंस बनाने के लिए मैंने क्या करां कि फॉन कॉल करो बिहार में तो यानि कि आपको याद करने के लिए चार जब भी दिखे तो यानि कि क्या हो जाएंगे पॉइंटी ऐ हो जाएंगा यहां पिर लेट तरीका मैं बता रहा हूं आपको भले ही याद रखना हो तो ये रेड़ कलर वाला याद रखना लेकिन आपको ये तरीका भी आपको आना चाहिए ताकि कि आप इससे आपको इतना तो जरूरी याद रखना है यह वाला यहां से लेकर कि प्लॉरीन का कितना हो जाता है याद रखना है और यहां पर फास्पुरस ले ले लेते हैं यहां इतनी सी वैल्य तो याद रखनी ही रखनी है इसी से आपका ज्यादा काम बनेगा और कई जीगा पर ब्रॉमिन भी आता है यह बहुत यहां तो फॉवाट वटा होगता है यानि कि इस प्रकार से आप लोग इसको याद रखना नेक्स क्लास में इसके एप्लीकेशन बताएंगे और यह लगबग लगबग यूनीट कंप्लीट हो चुका अब इनके कुछ छोटे-छोटे बचे हैं कौन अन्फटरिक है कौन यानि कि जो है कहां पे रेक्टिविटी ज पूरा को पूरा कात्म हो जाएगा यानि कि कला